All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
Hello friends, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम कम तेल में बिना पाव बिना ब्रेड के sandwich, बर्गर या फिर vada pav भूल जाओगे ऐसा हम टेस्टी नाश्ता बनाएंगे जो जल्दी से बन जाएगा और खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। और ऐसा नाश्ता आपने कभी नहीं खाया होगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो इस रेसिपी को आप लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और ऐसे ही नई रेसिपी के लिए प्लीज़ आप बेल आइकॉन बटन को प्रेस करिए। तो चलिए बनाते हैं। तो पहले हम एक घोल बनाएंगे। उसके लिए एक बाउल में एक कप सूजी रवा, तो ये उपमा और शीरा के लिए जो हम यूज़ करते हैं वही मैंने लिया है। उसमें थोड़ा खट्टा हो ऐसा आधा कप दही डालेंगे, मिक्स करेंगे। और अभी हम मैं आधा कप जितना पानी डालूंगी, अच्छे से मिक्स कर देंगे तो गुठलियाँ ना रहे ऐसा हमें घोल बनाना है। तो अगर मुझे बाद में लगे तो दो तीन चम्मच जितना मैं और पानी डाल दूंगी। तो तीन से चार टेबलस्पून जितना मैंने और पानी डाला है और बचा हुआ पानी हम साइड में रखेंगे। बाद में मुझे ज़रूरत लगे तो मैं यूज़ करूँगी। इसे ढककर दस मिनट के लिए हम साइड में रखेंगे। तब तक आप दूसरे भी तैयारी कर सकते हो। दस मिनट के बाद बैटर में हम एक से दो टीस्पून अदरक मिर्ची का पेस्ट या फिर स्वाद के अनुसार, और आप देख सकते हो घोल हमारा थोड़ा थिक हो गया है। दो से तीन चम्मच जितना और पानी डालेंगे। और अभी हम उसमें दो टीस्पून तेल, एक टीस्पून से थोड़ा ऊपर नमक या फिर स्वाद के अनुसार मिक्स कर देंगे और बैटर को हम साइड में रखेंगे। अभी हम चार से छः ऐसी कटोरी हो ऐसी ले लेंगे, तो छोटी ही लेनी है। आधा टीस्पून जितना तेल लेके हम चार कटोरियों को ऐसे ग्रीस कर लेंगे। आपको इधर छः कटोरी चाहिए, पर मैं चार ही आएगी स्टीमर में, इसलिए चार ही रेडी कर रही हूँ। तो एकदम अच्छे से मैंने इसे ग्रीस कर लिया है। अभी स्टीमर मैंने रख दिया है गर्म करने के लिए। और बैटर में हम एक टीस्पून Eno fruit salt और एक टीस्पून जितना पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे। और तुरंत ही हमने जो कटोरी ग्रीस करके रखी है वो आधी से थोड़ी ऊपर भरेंगे, तो बहुत ऊपर तक नहीं भरना है, आधे से थोड़ा ही ऊपर हम इसमें डालेंगे। और हल्का सा हम इसे टैप कर देंगे ऐसा एक बार। और मैंने स्टीमर, तो इडली का जो कुकर आता है उसमें चार कप जितना पानी गर्म कर लिया है और उसके पर मैंने जो स्टीमर की प्लेट आती है वो रख दी है और उसमें हम चारों जो कटोरियाँ बैटर वाली है वो रख देंगे और हाई फ्लेम पे हम इसे पंद्रह मिनट के लिए स्टीम करेंगे। तो इधर मैंने जो चटनी दोनों बनाई है और स्टफिंग ये टाइम पे बना लिया है जब तक ये हो रहा था, पर सारे स्टेप एक साथ रहे इसलिए मैंने साथ में ही इसको बताया है। तो पंद्रह मिनट के बाद अच्छे से हमने जो बैटर डाला था उसका अच्छा सा ढोकला बन गया है। तो ऐसे हम चेक करेंगे, अगर बैटर आ रहा है तो कच्चा है, नहीं तो ये तैयार है। इसे हम बाहर निकाल के हल्का ठंडा करेंगे, तब तक हम चटनियाँ बना लेंगे। तो चटनी पहली हम सूखी वाली बनाएंगे। उसके लिए हम एक पैन को हल्का गर्म करेंगे और लो फ्लेम ही रखकर उसमें एक मुट्ठी जितने कच्चे शिंगदाने, मूंगफली के दाने डालेंगे और उसमें दो टेबलस्पून सफ़ेद तिल, तीन टेबलस्पून desiccated coconut, सूखा नारियल का बुरादा डालेंगे और स्लो फ्लेम पे तीन मिनट के लिए हम इसे सेकेंगे। तो जो नारियल का बुरादा है उसका हल्का गोल्डन कलर आ जाएगा, तब तक हमें इसे चलाते हुए सेक लेना है। थोड़ा ऐसा सिक जाए तभी हम उसमें चार से पाँच लहसुन की कलियाँ डालेंगे और थोड़ी सेकंडों के लिए, तीस सेकंड के लिए हम इसे सेक लेंगे। और अभी हम गैस की आंच बंद करके ये मिक्सचर को ठंडा होने देंगे। जैसे ही ये ठंडा हो जाए मिक्सचर जार में डाल देंगे आधा टीस्पून नमक, दो टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर, तो एक टेबलस्पून तीखा वाला, एक टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्ची डाल के दरदरा ऐसा चटनी हम पीस लेंगे। तो हमारी सूखी लहसुन की चटनी तैयार है। अभी हम आलू का मिक्सचर बना लेंगे। उसके लिए एक पैन में हम एक से दो टेबलस्पून जितना तेल गरम करेंगे और उसमें एक टीस्पून राई के दाने डालेंगे और इसे हम होने देंगे। जैसे ही राई के दाने हो जाए, एक टेबलस्पून लहसुन, हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट डालेंगे, कड़ी पत्ते और साथ में एक चौथाई टीस्पून जितना हींग डालेंगे, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। एक से दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे सेक लेंगे। तो कच्चापन लहसुन का जाए तब तक हमें इसे होने देना है। अच्छे से हो जाए तब हम उसमें चार उबले हुए आलू, तो मीडियम आलू को मैंने प्रेशर कुकर में बॉईल करके छिलके निकाल के हम इसको डाल देंगे। साथ में ही दो टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, एक टीस्पून नमक या फिर स्वाद के अनुसार, एक टीस्पून dry-mango powder, आमचूर पाउडर डालेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक मिनट के लिए हम इसे होने देंगे। तो एक से दो मिनट के लिए स्लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे मिक्स करते हुए होने देंगे। तो मसाला हमारा तैयार है। अभी हम तीन से चार टेबलस्पून जितना बारीक कटा हुआ धनिया डाल के मिक्स करके गैस की आंच बंद करेंगे और इसे हम ठंडा करेंगे। अभी हम हरी चटनी बना लेंगे। उसके लिए मिक्सर जार में एक कप हरा धनिया डंडल के साथ दो टेबलस्पून मूंगफली के दाने, दो हरी मिर्च, एक इंच अदरक के टुकड़े, आधा टीस्पून नमक और आधा नींबू का रस, एक टीस्पून जितना शक्कर भी मैंने डाला है, तो ऑप्शनल है। और हम स्मूथ चटनी पीस लेंगे। तो थोड़ा अगर पानी की ज़रूरत पड़े तो थोड़ा ऐड करके चटनी मैंने पीस ली है। अभी जो हमने ढोकले बना के रखे हैं उसे हम कटोरी में से नाइफ़ की मदद से ऐसे किनारे अलग करके डीमोल्ड कर लेंगे। तो आप देख सकते हो अच्छे से ये निकल जाएगी क्योंकि हमने जो कटोरिया है उसे ग्रीस की थी। अभी हम इसे बीच में से ऐसे एक जैसे हिस्से हो ऐसा हम काटेंगे। तो आपको ऐसे राउंड राउंड घुमा के ऐसा एक जैसे हिस्से हो ऐसे काट लेना है। तो चारों को मैं ऐसे ही काट लूँगी। तो ये दोनों ऊपर नीचे का बर्गर जैसा बन हमारा तैयार हो गया। तो आप देख सकते हो बढ़िया सा काट के मैंने रेडी कर लिया। ऊपर वाले हिस्से अभी हम साइड में रख देंगे और पहले हमने जो हरी चटनी बनाई है वो लगा देंगे। अगर बच्चों के लिए बना रहे हो तो टमाटो केचप और हरी चटनी मिक्स करके भी लगा सकते हो या अकेला टमाटो केचप भी लगा सकते हो। तो चारों पर मैंने हरी चटनी लगा ली है। और अभी हमने जो आलू का मसाला बनाया है उसमें से एक जैसे हम चार गोले बना लेंगे और उसका हम हाथ से ही टिक्की जैसा शेप देंगे। तो हम इसे बिना फ्राई किए ही ऐसा अगर आप मसाला डालोगे तो भी बहुत ही बढ़िया सा लगेगा। तो जैसा शेप हमारा जो ढोकला का है वही शेप में हम इसका शेप दे देंगे। तो आप देख सकते हो बढ़िया सा मैंने लगा दिया है। अभी हमने जो vada pav की सूखी लहसुन की चटनी बनाई है तो वो vada pav की चटनी ऐसे डाल देंगे और ऊपर के जो हिस्सा है उस पर आप टमाटो केचप या हरी चटनी लगा सकते हो, पर मैं नहीं लगा रही हूँ और ऐसे पैक कर देंगे। चाहे तो चीज़ स्लाइस भी रख सकते हो। तो आप देख सकते हो बढ़िया सा तैयार है। तो अभी मेरे पास ग्रिल तवा है, उस पे मैं इसे ग्रिल करूँगी। तो अगर आपको ऐसे ग्रिल नहीं करना है, सादे तवे पे डोसा का तवा रहता है उस पर भी आप थोड़ा-थोड़ा सेक सकते हो। अगर सैंडविच मेकर जो ग्रिल का आता है वो है ग्रिलर वाला, तो उस पर भी आप इसे ग्रिल कर सकते हो। तो दोनों साइड से हल्की क्रिस्पी सी डिज़ाइन आ जाए ऐसे मैं इसे सेक लूँगी। तो आप देख सकते हो बढ़िया सा ऐसा क्रिस्पी डिज़ाइन आ जाएगा। ऐसे मैंने दोनों साइड से इसे थोड़ा-थोड़ा मैं ग्रिल कर लूँगी। और थोड़ा सा ऊपर से बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे और हमारा सब बढ़िया सा ये नाश्ता तैयार है। तो ये कास्ट आयरन का है तो थोड़ा चिपक रहा है, पर एक दो बार में ये बाद में अच्छे से हो जाता है। तो आप देख सकते हो बढ़िया सा तैयार है। मैं इसे बाहर सर्विंग प्लेट में निकाल दूंगी और टमाटो केचप हरी चटनी के साथ आप इसे सर्व करें। ऊपर से थोड़ा हम जो सूखी लहसुन की चटनी है वो डाल देंगे। तो बढ़िया सा अगर आपने इस तरीके का नाश्ता vada pav, बर्गर और सैंडविच तीनों का टेस्ट दे ऐसा आपने नहीं बनाया तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching.